छठ पूजा के मौके पर इस साल भी लालू परिवार के घर पुरानी रौनक देखने को नहीं मिल रही है। पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi इस साल भी छठ पूजा नहीं कर रही हैं। बीते कई सालों से Rabri Devi ने छठ पूजा नहीं की है। हालांकि लालू परिवार का छठ हमेशा चर्चाओं में रहा है। जब कभी भी Rabri Devi ने छठ पूजा की, देश भर की नजरें लालू परिवार के ऊपर टिकी रहीं। एक अणे मार्ग स्थित मुख्यमंत्री आवास में छठ पूजा का आयोजन किया जा रहा है। मुख्यमंत्री NITISH KUMAR के परिवार के लोग यहाँ पहले छठ करते आए हैं और इस बार भी उनकी भाभी छठ व्रत कर रही हैं। मुख्यमंत्री आवास के अंदर बने छोटे तालाब में ही वो भगवान भास्कर को अर्घ देंगे। हालांकि इस बार खरना पूजा पर मुख्यमंत्री आवास में लोगों को आमंत्रित नहीं किया गया है। कोरोना वायरस के बीच ही मुख्यमंत्री ने खरना प्रसाद खाया। बिहार के नई डिप्टी CM रेणु देवी अपने बेतिया स्थित पैतृक आवास पर छठ पूजा कर रही हैं। छठ पूजा के मौके पर मुख्यमंत्री NITISH KUMAR ने प्रदेशवासियों को बधाई दी है। राज्यपाल फागू चौहान के अलावा बिहार के डिप्टी CM तारकेश्वर प्रसाद, रेणु देवी, पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi और Tejashwi Yadav ने भी प्रदेशवासियों को छठ पर्व की बधाई दी है। वहीं पूरे बिहार, उत्तर प्रदेश के पूर्वी इलाके और झारखंड में छठ पर्व को बेहद ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। लेकिन लालू प्रसाद के आवास और Rabri Devi के आवास पर फिलहाल इस साल भी उदासी छाई रही और इस साल भी Rabri Devi ने छठ पूजा नहीं किया है। न्यूज़ रूम से नदीम अहमद की रिपोर्ट।